Hello friends, welcome to my channel. Friends, आज मैं आपको ये ब्यूटीफुल सा बारीक बारीक बुनाई का डिज़ाइन बनाना बताऊंगी। बहुत ही इजी डिज़ाइन है, केवल फोर रो का ये डिज़ाइन है, यानी कि चार सिलाई में ये डिज़ाइन बनता है। और ये डिज़ाइन आप किसी भी प्रोजेक्ट पे अप्लाई कर सकते हो। बहुत ही इजी और बहुत ही ब्यूटीफुल ये डिज़ाइन है। बारीक बारीक डिज़ाइन अगर आपको चाहिए तो आप इस डिज़ाइन को ज़रूर ट्राई करिएगा अपने प्रोजेक्ट पे। डिज़ाइन को बनाने के लिए फंदे हमने इवन नंबर पे रखने हैं, यानी कि दो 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 करके हमने फंदे लेने हैं इस डिज़ाइन को बनाने के लिए। केवल चार सिलाई में डिज़ाइन बनता है। और ये देखिए इसका बैक साइड उल्टी तरफ से ये ऐसे दिखता है, उल्टी तरफ से भी बहुत ही खूबसूरत दिखाई देता है। ये फ्रंट साइड है इसका। तो चलो फटाफट से इसे बनाना शुरू करते हैं। तो ये देखिए इस पे मैंने डाले हैं बारह फंदे, दो दो के मल्टीपल पे। देखिए दो फंदे, फिर दो, फिर दो, फिर दो, फिर दो और दो। इसी तरह से आपने फंदे लेने हैं इवन नंबर पे। पहली सिलाई हम उल्टी तरफ से बनाएंगे बॉर्डर बनाने के बाद। फर्स्ट रो हम बनाएंगे रॉन्ग साइड से, यानी कि उल्टी तरफ से। तो ध्यान से देखिएगा, केवल चार सिलाई का डिज़ाइन है तो चारों सिलाई आप ध्यान से देखिएगा। पहला फंदा स्टिच ऐसे उल्टा उतारेंगे। अब धागा पीछे कर देना है, एक फंदा सीधा बनाना है। दो दो फंदों का ये डिज़ाइन है। देखिए एक फंदा सीधा बनाएंगे, धागा अपनी तरफ ले लेंगे, एक फंदा हम पर्ल वाइज स्लिप करेंगे इस तरह से। बस इन्हीं दो फंदों को हमने रिपीट करना है। एक फंदा सीधा बनाए, देखिए धागा हमारा अपनी तरफ है तो ये धागा इस फंदे के ऊपर से होते हुए जाएगा इस तरह से। और देखिए एक फंदा सीधा बनाएंगे, धागा अपनी तरफ करके एक फंदा स्लिप करेंगे, ठीक है। फिर से देखिए एक फंदा सीधा बनाएंगे, धागा अपनी तरफ करके एक फंदा स्लिप करेंगे, ठीक है। एक फंदा सीधा बनाना है, धागा अपनी तरफ करके एक फंदा स्लिप करना है। धागा अपनी तरफ ही रखेंगे, एक फंदा सीधा बनाएंगे, एक फंदा अपनी तरफ करके फिर से एक फंदा स्लिप सीधा बनाएंगे, एक फंदा सीधा बनाएंगे, एक स्लिप करेंगे, एक सीधा बनाएंगे और एक स्लिप करेंगे। इस तरह से करते करते लास्ट का फंदा हमने उल्टा बनाना है। तो इस तरह से देखिए ये पूरी सिलाई हम बनाएंगे। एक सीधा धागा अपनी तरफ करके एक फंदा स्लिप करना है, फिर एक फंदा सीधा बनाना है, धागा अपनी तरफ करके एक फंदा स्लिप करना है। इसी तरह से देखिए दो दो फंदों का डिज़ाइन है, दो फंदों से ये तीन फंदे यहाँ पे हो जाते हैं, ठीक है। पहली सिलाई इस तरह से हो गई। अब देखिए दूसरी सिलाई सीधी तरफ से आएगी, राइट साइड सेकंड रो। पहला फंदा सीधा उतारेंगे। अब देखिए जो ये फंदा है ना, और इसके ऊपर से ये वाला फंदा जो हमने घुमा के यहाँ पे बनाया हुआ है, इन दोनों फंदों को एक साथ बुनेंगे। यहाँ पे दो का एक करना है।
ठीक है, फिर एक फंदा सीधा बनाएँगे। फिर से देखिए एक ये फंदा है और एक ऊपर से ये धागा आया हुआ है, इन दोनों को एक साथ बनाना है, यानी कि सारे फंदे हमने सीधे सीधे बनाने हैं। एक फंदा सीधा बनाना है और दो फंदों का एक फंदा करना है सीधा बनाते हुए इस तरह से। फिर एक फंदा सीधा बनाएँगे और दो फंदे का एक फंदा बनाएँगे। एक फंदा सीधा बनाएँगे, दो फंदे का एक फंदा बनाएँगे सीधा बुनते हुए। लास्ट में दो फंदे बचेंगे, दोनों को ही हमने सीधा बना देना है। तो दूसरी सिलाई हमारी यहाँ पे इस तरह से ओवर हो जाएगी, ठीक है। अब देखिए तीसरी सिलाई आएगी सीधी तरफ से। तीसरी सिलाई भी हमने बिल्कुल फर्स्ट रो जैसे बनाना है, लेकिन तीसरी सिलाई को शुरुआत में हमने ये ध्यान रखना है, पहला फंदा स्लिप करेंगे, उल्टा उतारेंगे, इसके बाद हम इस फंदे को स्लिप करेंगे। पिछली बार हमने इस फंदे को बुना था, लेकिन अब की बार इस फंदे को हम स्लिप करेंगे। धागा अपनी साइड ही रखना है, देखिए धागा अपनी तरफ ही रखेंगे और दूसरे फंदे को सीधा बुनेंगे। तो इस तरह से इस फंदे के ऊपर से होते हुए ये फंदा हम सीधा बुनेंगे। फिर से देखिए धागा आगे करके इस फंदे को हमने पिछली बार बुना था, अब की बार इस फंदे को स्लिप करेंगे और जो स्लिप करा था उस फंदे को सीधा बुनेंगे। देखिए इस फंदे के ऊपर से होते हुए ये धागा जा रहा है, फिर इसे सीधा बुनेंगे। फिर से देखिए धागा आगे करके एक फंदा स्लिप करेंगे, एक फंदा सीधा बनाएँगे। धागा अपनी तरफ करके एक फंदा स्लिप करेंगे, एक फंदा सीधा बनाएँगे। धागा अपनी तरफ करेंगे, एक फंदा सीधा बनाएँगे। लास्ट में हमारे दो फंदे बचेंगे, एक फंदा तो सीधा ये बुनाई वाला है और स्टिच उल्टा बनाएँगे। तो इस तरह से यहाँ पे ये तीसरी सिलाई हमारी हो जाएगी। अब देखिए चौथी सिलाई सीधी तरफ से, फोर्थ रो राइट साइड से। पहला फंदा सीधा उतारेंगे, जो ये सिंगल फंदा है इसे सीधा बुनेंगे। जो ये डबल फंदा है, देखिए फंदे के ऊपर ये धागा है तो ये डबल हो गया है, इसे भी सीधा ही बनाएँगे। सिंगल फंदे को सिंगल ही बनाएँगे सीधा, और ये डबल फंदे हैं, डबल फंदों को एक साथ बुनेंगे, एक बनाएँगे दो का एक, फिर से एक सीधा, दो का एक। सारे फंदे सीधे सीधे ही हमने बनाने हैं। तो इस तरह से यहाँ पे ये हमारी चौथी सिलाई भी पूरी हो जाएगी। चार सिलाई का ही ये डिज़ाइन है। फिर से हमने देखिए ये डिज़ाइन यहाँ पे थोड़ा थोड़ा हमारा विजिबल हो चुका है। फिर से हमने जो पहली सिलाई यहाँ पे लगाई थी उल्टी तरफ से, वो हमने लगानी है। एक बार मैं आपको पहली सिलाई यहाँ पे लगा के दिखाती हूँ। देखिए जो हमने पहली सिलाई यहाँ पे लगाई थी वो हम यहाँ पे लगाएँगे, ठीक है। पहला फंदा उल्टा उतारेंगे, धागा पीछे कर देंगे, एक फंदा सीधा बनाएँगे, धागा आगे करके एक फंदा स्लिप करेंगे, फिर एक फंदा सीधा, धागा आगे करके एक फंदा स्लिप करेंगे, एक फंदा सीधा, धागा अपनी तरफ, एक स्लिप करेंगे, एक सीधा बुनेंगे, धागा अपनी तरफ करके एक फंदा स्लिप करेंगे, एक फंदा सीधा बुनेंगे, धागा अपनी तरफ करके एक फंदा इस तरह से स्लिप करेंगे और इस धागे को इसके ऊपर से घुमाते हुए आगे लाएंगे और इस फंदे को उल्टा बुनेंगे। तो पहली सिलाई मैंने यहाँ पे रिपीट करी है। अब देखिए दूसरी सिलाई सीधी तरफ से, पहला फंदा सीधा उतारा, इसके बाद दो फंदे का एक फंदा सीधा बुनते हुए करना है, फिर एक फंदा सीधा, फिर दो फंदे का एक फंदा सीधा बुनना है, फिर एक फंदा सीधा। दूसरी सिलाई मैं यहाँ पे बना रही हूँ। जो दो फंदे हैं उसका एक करना है और सिंगल फंदा सिंगल ही बुनना है सीधा। तो यहाँ पे मैंने ये दूसरी सिलाई भी कंप्लीट कर दी है। फिर से देखिए तीसरी सिलाई उल्टी तरफ से, पहला फंदा उल्टा उतारेंगे, धागा अपनी साइड ही रखेंगे, इस फंदे को स्लिप करेंगे अब की बार और इस फंदे को बुनेंगे और इस फंदे के ऊपर से लाते हुए इस फंदे को बुनेंगे सीधा, फिर धागा आगे करके इस फंदे को स्लिप करेंगे, इसे सीधा बुनेंगे, धागा अपनी तरफ करके इस फंदे को स्लिप करेंगे और दूसरे फंदे को सीधा बनाएंगे। तो इस तरह से ये हमने थर्ड रो यहाँ पे बनानी है। एस स्टिच को उल्टा बनाएंगे। तो यहाँ पे मैंने ये तीसरी सिलाई बना दी है, ठीक है। चौथी सिलाई सीधी तरफ से आएगी। पहला फंदा सीधा उतारेंगे, सिंगल फंदे को सिंगल सीधा बुनेंगे, डबल फंदे को एक साथ बुनेंगे ऐसे। सारे फंदे हमने सीधे बनाने हैं। सिंगल फंदा सिंगल सीधा बुना जाएगा, डबल फंदा एक साथ बुनेंगे सीधा, दो का एक करेंगे। तो देखिए यहाँ पे मैंने दो बार चार चार सिलाइयाँ बना दी हैं। तो इन्हीं जो चार सिलाइयाँ मैंने आपको बताई है, इन्हीं चार सिलाइयों को बार बार रिपीट करते हुए जाएंगे तो ये डिज़ाइन हमारा देखिए प्यारा सा डिज़ाइन हमारा इस तरह से ये आएगा। तो बनाइए इसे और मुझे कमेंट करके बताइएगा आपको डिज़ाइन कैसा लगा। पसंद आया हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें दोस्तों के साथ, चैनल को भी सब्सक्राइब करें। Thank you for watching. मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।